अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ आलू और बैंगन की सब्ज़ी। पहले एक सब्ज़ी मसाला बना लेते हैं, उसके लिए मैंने पैन चढ़ाई है।
हल्का सा तेल डाल के मैंने चार पाँच मिर्च भून लेंगे।
उसके बाद मैंने दो चम्मच धनिया और एक चम्मच जीरा हल्का से भून लेंगे। साथ में डालेंगे हाफ़ टी स्पून काली मिर्च। साथ ही मैं डाल रही हूँ एक दालचीनी का टुकड़ा, चार से पाँच लौंग डाली है। अब मैं डाल रही हूँ चार हरी इलायची और दो तेज़पत्ता। इसे हल्का सा गर्म कर लेंगे, इसे ज़्यादा भूनना नहीं है। इस तरह से आप ये बना के रख सकते हैं, तब आपको अलग अलग मसाले बनाने का ज़रूरत नहीं पड़ती। अब जब मसाला ठंडा हो जाएगा तब पीसेंगे। अभी मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई है और थोड़ा सा मैं तेल डाल रही हूँ और साथ ही मैंने यहाँ पे कुछ अदरक मिर्च ली है, उसे कूट लेंगे। तेल यहाँ अच्छे से गर्म हो गया है तो जीरा, एक तेज़पत्ता और थोड़ा सा हींग डाल दिया है। इसके बाद बैगन और आलू डाल देंगे। तुरंत ही इसमें हल्दी नमक डाल देंगे, नहीं तो जो बैगन है वो काले पड़ जाएँगे। मसाला भी ठंडा हो गया था तो मैंने इसे पीस लिया है।
आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है।
जो आलू बैगन थे वो भी भुन गए हैं तो मैं इसमें अदरक और मिर्च डालेंगे, साथ ही टमाटर डालेंगे। जो मसाला मैंने तैयार किया था वो भी दो चम्मच डाल देंगे। इस तरह इसको चलाते रहेंगे। मैंने इसमें कोई भी और मसाला नहीं डाले हैं, ये बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। जो आलू बैगन है वो अच्छे से भून गए हैं तो अब मैं डाल रही हूँ पानी। मैं यहाँ एक कप पानी डाला है, ढक देंगे और एक बॉयल आने देंगे। तब तक मैं बना रही हूँ बीटरूट का रायता, बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। पहले मैं यहाँ दही को फेंट लूँगी और बीटरूट को छील करके अच्छे से ग्रेट कर लिया। दही में बीटरूट डाल देंगे, साथ ही मैं बारीक मिर्च काट के डाली और साथ में थोड़ा सा अदरक कूट के डाली है और दो चम्मच मैंने रोस्टेड मूंगफली डाली है, जिसे मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। अब यहाँ पर बैगन की सब्ज़ी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे सब्ज़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब क्या करेंगे ना, आलू और बैगन थोड़ा सा स्मैश कर देंगे ताकि ग्रेवी बहुत अच्छी बने। ऊपर से बारीक कटा हरा धनिया डाल देंगे। मैंने इधर गरम मसाला भी नहीं डाला है क्योंकि उस मसाले में है सारी चीज़ें डाली थी, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब मैं बनाऊंगी पालक का चिल्ला। तो मैंने यहाँ पालक को अच्छे से धोकर बारीक बारीक काट कर लिया है। साथ में यहाँ पे बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड कर रही हूँ। अब डालेंगे कुटा हुआ अदरक लहसुन, फिर डालेंगे हल्दी, नमक और थोड़ा सा अजवाइन डाला है। थोड़ा सा हींग डालेंगे और साथ ही बाइंडिंग के लिए बेसन डालेंगे। मैंने यहाँ पे पाँच छः चम्मच बेसन डाले हैं। जब तक इसमें बाइंडिंग नहीं होती।
और बेसन डाले। फिर मैंने पानी ऐड किया ताकि जब तवे में डाले अच्छे से फैल जाए। अगर पानी नहीं डालेंगे तो बहुत मोटा मोटा सा बन जाएगा।
यहाँ तवा गरम हो गया है, थोड़ा सा ऑयल डाला है। जो पालक का चिल्ला है वो फैला रही हूँ। अगर आप हाथ से कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप स्पून से भी फैला सकते हैं।
अच्छे से सेक लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम में। अच्छे से सेकने से बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा खाने में। ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। कैसी लगी आज की रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ।